हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे हम Pedagogy के नेक्स्ट टॉपिक, इंपॉर्टेंट तीन टॉपिक आज करवाऊंगा मैं आपको। छोटे छोटे तीनों टॉपिक है, तीनों टॉपिक आज हम इसी चैप्टर में, इसी वीडियोस में खत्म कर देंगे। ओके, तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखते रहिएगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो देखो, आज Pedagogy में हम पढ़ेंगे वो तीन टॉपिक पढ़ेंगे। कौन कौन से? पहला पढ़ेंगे हम टाइम टेबल, दूसरा पढ़ेंगे सिंगल टीचिंग यानी कि सिंगल स्कूल टीचिंग्स, और लास्ट में पढ़ेंगे आपके मोशन या इमोशन भी बोल सकते हो आप उसको। ओके, तो इन तीनों बारे चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि तीनों चैप्टर आज ऐसे छोटे छोटे हैं और यहाँ से एक एक नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब तीन नंबर के क्वेश्चन आपको यहाँ से आपके पूरे के पूरे कंप्लीट हो जाएंगे। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। ओके, तो पहला हम बात करेंगे टाइम टेबल यानी कि समय सारणी, जिसे आप हिंदी में कहते हो। ओके, अब ये है क्या? तो देखो, समय सारणी को जो बोला जाता है वो एक विद्यालय में होने वाले सभी अधिगम या कार्यक्रम का सार या प्रतिबंध प्रस्तुत करती है। फॉर एग्जाम्पल, आपके स्कूल में क्या-क्या होने वाला है, आपको क्लास में किस प्रकार से आपकी पढ़ाई चलेगी, कौन सा सब्जेक्ट आज पढ़ना है, कौन सा सब्जेक्ट नहीं पढ़ना है, वो सारे की सारी किसके ऊपर निर्भर करती है? टाइम टेबल यानी कि समय सारणी के अनुसार ही पढ़ाई जाती है और एक एज ए डिसिप्लिन बनाने का एक कार्य करता है। तो ये क्या करता है? अधिगम का सार यानी कि आपके पूरे दिनचर्या में क्या-क्या होगा वो, और उसके प्रतिबंध यानी उसके पीछे क्या मोटिव है, उन चीज़ों के सामने आपको प्रस्तुत करता है। और इसको विद्यालय का क्या कहा जाता है? लेंस कहा जाता है। तो क्वेश्चन आपका यहाँ से ये पूछा जा चुका है कि समय सारणी यानी कि टाइम टेबल को क्या कहा जाता है विद्यालय का? तो विद्यालय का लेंस कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। समय सारणी के जो सिद्धांत होते हैं वो क्या होते हैं? तो समय सारणी के दो सिद्धांत होते हैं, पहला लचीलापन का सिद्धांत और दूसरा है विविधता का सिद्धांत। इंग्लिश वाले टेंशन मत लीजिएगा, मैं आपकी प्रिपरेशन कर रहा हूँ, दो तीन दिन में आपको पूरी की पूरी जो Pedagogy और साइकोलॉजी और ईवीएस है वो पूरी की पूरी आपको इंग्लिश में मिलेगा। मतलब हिंदी वालों का अलग और इंग्लिश वालों का आपसे अलग, क्योंकि इंग्लिश वाले बहुत बच्चे हैं परेशान हो रहे हैं सर, हिं-, इंग्लिश वालों का भी ध्यान रख लीजिए। तो इंग्लिश वालों के लिए मैंने अलग से अब कर रखा है। ओके, तो एक दो दिन में आपकी वो प्रिपरेशन खत्म हो जाएगी मेरी, वहाँ पर मैं आपकी वो वीडियोज़ ला दूंगा इंग्लिश, बिल्कुल इंग्लिश में हो। ओके, तो अभी हिंदी वाले समझ लीजिएगा और इंग्लिश वाले थोड़ा एडजस्ट कर लीजिएगा दो तीन दिन तक और। तो पहला लचीलेपन का सिद्धांत, ये लचीलेपन का सिद्धांत क्या है? तो समय सारणी में बालक की आवश्यकता के अनुसार बदलाव होते रहना चाहिए। अब लचीलापन यही है कि टाइम टेबल आपने एक बना दिया तो हर रोज उसी को फॉलो करें, ये ज़रूरी नहीं है। हर रोज आपका टाइम टेबल में कुछ ना कुछ परिवर्तन होना तो होते रहना चाहिए बच्चों की आवश्यकता और बच्चों की रुचि के अनुसार, जिससे क्या होगा कि बच्चों की जो आवश्यकता है उसको भी टाइम मिलेगा और जो बच्चों की रुचि है उसको भी टाइम मिलेगा। मतलब सारी चीज़ों का टाइम मिलने पर बच्चों के क्या होगा, ऑल ओवर डेवलपमेंट किया जाएगा। इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, लचीलापन का सिद्धांत कहते हैं इसको।
नेक्स्ट है आपका विविधता का सिद्धांत। अब जैसे आपका बच्चों का ध्यान रखा जाता है, वैसे ही समय सारणी में सभी विषय और विविध क्रियाओं का या सभी का समय मिलना चाहिए। चाहे आपका योगा हो, आपका गेम पीरियड हो, साइंस का प्रैक्टिकल पीरियड हो, पढ़ने का हो, हर चीज़ का, यानी कि आज मैथ है तो कल मैथ, परसों मैथ, हर रोज़ मैथ मैथ लगाकर ऐसे ज़रूरी नहीं है किसी दिन science, Hindi, social, math, Hindi सबको टाइम देना चाहिए। इसलिए हमें क्या करना चाहिए, जो विविधता है टाइम टेबल में हमेशा रखनी चाहिए, हर रोज़ टाइम टेबल चेंज होता रहना चाहिए। जैसे कि मैं आपका जो टाइम टेबल है हर रोज़ आपको देता हूँ और हर रोज़ आपका देखा होगा आपने टाइम टेबल किसी ना किसी चेंज तरीके से चेंज होता ही रहता है। वैसे ही हमें समय सारणी में हमेशा टाइम टेबल में जो होना चाहिए वो चेंजेस लाते रहना चाहिए। ओके, तो वो था आपका पहला चैप्टर टाइम टेबल यानी कि समय सारणी से। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, single teacher school यानी कि एकल शिक्षक विद्यालय। यहाँ से आपका एक क्वेश्चन बहुत ज़रूरी पुटअप होता है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। क्या है वो मैं अभी आपको बता देता हूँ। देखो single teacher school होता क्या है, तो सिंगल स्कूल टीचर का कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि आपका एक विद्यालय है, विद्यालय के अंदर जितने भी बच्चे हैं, एक से लेकर पांचवी प्राथमिक की बात कर रहा हूँ, एक से लेकर पांचवी क्लास में वहाँ पर जितने भी विद्यालय कक्षाएं हैं, कक्षाओं को, सभी कक्षाओं को पढ़ाने के लिए कितने टीचर हैं, केवल एक टीचर की नियुक्ति की गई है। इसलिए इसको क्या कहा गया है, single teacher school या एकल शिक्षक विद्यालय कहा गया है। अब इसको शाब्दिक अर्थ में पढ़ लेते हैं। तो भारत में दो लाख से भी, ध्यान रखिएगा, भारत में दो लाख से भी अधिक स्कूल या प्राथमिक स्कूल। तो पहला क्वेश्चन आपका यहाँ से यही पुटअप होता है कि सिंगल स्कूल टीचर यानी कि एकल शिक्षण विद्यालय कौन से स्तर पर होता है, तो प्राथमिक स्तर पर होता है। ओके, तो और भारत में ऐसे कितने स्कूल हैं, तो भारत में ऐसे दो लाख से भी अधिक स्कूल हैं जहां पर प्राथमिक स्कूल ऐसे हैं जिनमें एक ही अध्यापक की नियुक्ति की गई है। यह कौन से स्कूल होते हैं, प्राथमिक स्कूल होते हैं। इस एक अध्यापक को पढ़ाने के कार्य व अन्य कार्य भी करने होते हैं। तो अब किस किस कार्य कर रहा है, पढ़ने के, पढ़ाने का भी कार्य कर रहा है, उसके साथ साथ में जो आपकी सैलरी स्लिप बनेगी वो भी कार्य करेगा, जो आपके असाइनमेंट्स बनेंगे, कंप्यूटर ऑपरेटर की जो जॉब होती है वो भी करेगा, जो क्लर्क की एक जॉब होती है वो भी करेगा। तो एक टीचर से ही सारे काम का निकलवाया जा रहा है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, single teacher school यानी कि एकल शिक्षण विद्यालय कहा जाता है। और इसको एक और नाम से जाना जाता है, क्या नाम है, इन्हें बहुश्रेणी पदनीति भी कहते हैं। तो क्वेश्चन आपका दूसरा यहाँ से यही पुटअप होता है कि single teacher school यानी कि एकल शिक्षण विद्यालय को एक और नाम से जाना जाता है, क्या कहा जाता है उसको, बहुश्रेणी पदनीति। मतलब बहुश्रेणी पदनीति क्या होता है, यहाँ पर इस क्लासेस तो एक से लेकर पांच है, बहुत सारी है, लेकिन अध्यापक कितना है, एक है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, बहुश्रेणी पदनीति कहा जाता है। क्योंकि एक शिक्षक और कक्षाएं कितनी है आपकी, पांच है। अब यहाँ पर क्या करा जा रहा है, तो एक ही कक्षा, एक ही टीचर सारी की सारी क्लासों को तो एक साथ पढ़ा नहीं सकता। अब यहाँ पर क्या होगा, इनमें एक से चार यानी कि एक से लेकर चार क्लास के बच्चे कक्षा का मॉनिटर सिस्टम भी कहते हैं। क्यों, अगर समझ लो टीचर ने कक्षा पांचवी को पढ़ा रहा है तो एक से लेकर चार क्लास क्या करेंगी, खाली बैठी रहेंगी, वहां पर कौन पढ़ाएगा उनको, मॉनिटर पढ़ाएगा। इसलिए इसको क्या कहा जाता है, मॉनिटर सिस्टम पदनीति भी कहा जाता है। तो इसी के कितने नाम हो गए? तीन। पहला single teacher school यानी कि एकल शिक्षक विद्यालय, दूसरा बहुश्रेणी पदनीति और तीसरा मॉनिटर सिस्टम। अब तीनों का तीनों क्या मतलब था? तीनों के तीनों मतलब मैंने आपको बता दिए। बहुश्रेणी पदनीति इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि आपके पाँच क्लासेज है और अध्यापक कितना है? एक है, सबों को एक पढ़ाता एक ही है। अब यहाँ पर मॉनिटरी सिस्टम इसलिए इसको क्यों कहा जाता है? क्योंकि अगर कक्षा पांचवी को, तीसरी को या दूसरी को किसी भी क्लास को पढ़ा रहा है तो बाकी बची हुई क्लासों को कौन पढ़ाता है? मॉनिटर पढ़ाता है, इसलिए इसको मॉनिटर सिस्टम कहते हैं। नेक्स्ट है, कई बार अध्यापक सारे बच्चों को एक साथ बैठाकर भी पढ़ा देता है। अब यहाँ पर क्या कर रहा है कि कई बार क्या होगा, पाँचों को पाँचों क्लास में जितने भी बच्चे होंगे सबको एक बार एक साथ बिठा देगा और उनको सबको पढ़ाने लगेगा। और जिसके कारण क्या होता है, उसमें विषम योग्यता और विषम आयु वाले कक्षा पांचवी के बच्चे और पहली कक्षा के बच्चे दोनों की योग्यता एक नहीं हो सकती और दोनों की आयु एक नहीं हो सकती। तो यहाँ पर क्या हो गया, विषम योग्यता और विषम आयु वाले बच्चे क्या हो जाते हैं, एक साथ आ जाते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन आपका यहाँ से यही पुटअप होता है, जब बच्चे विषम योग्यता और विषम आयु वाले एक साथ बच्चे आ जाते हैं तो उस क्लास पदनीति को क्या कहा जाता है? तो उस क्लास के पदनीति को कहा जाता है एकल शिक्षक विद्यालय, बहुश्रेणी पदनीति या मॉनिटर सिस्टम, उन्हीं को ही नाम से जाना जाता है। और अधिकतर क्वेश्चन आपका यही पूछा जाता है कि टीचर जब बच्चों के विषम आयु और विषम योग्यताओं का ध्यान नहीं रखता है तो उस पदनीति को क्या कहा जाता है? तो उसको एकल शिक्षक विद्यालय कहा जाता है। ओके, तो ये था आपका second topic single teacher schools यानी कि एकल शिक्षक विद्यालय। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, इमोशन यानी कि संवेग के द्वारा क्या होता है आपके अंदर परिवर्तन। इमोशन यानी कि संवेग। तो संवेग क्या होता है? देखो संवेग हमारी भावनाओं की उद्वेलिक दशा को कहते हैं, यानी कि आप कभी किसी कार्य के लिए चीखने लग जाते हो, रोने लग जाते हो, जिद मचाने लग जाते हो, हंसने लग जाते हो, तो वो क्या हो गया आपका उद्वेलिक दशा को कहते हैं हमारे संवेग यानी कि इमोशन को। अब है संवेग यानी कि ये संवेग जो होती हैं वो जन्मजात होती है, ये हमारी मूल प्रवृत्ति जैसे कि रोना, हंसना, जलना, प्यार करना आदि, ये क्या है सारे के सारे आपके इमोशंस है जो कि किसी ना किसी प्रकार से कभी ना कभी किसी ना किसी स्थिति में निकलते रहते हैं। इसके कुछ लाभ भी हैं, क्या है? पहला, संवेग हमारी परिस्थितियों के साथ समायोजन करने में हमारी मदद करता है। दूसरों के साथ रिलेशन बनाना, उसके साथ किस प्रकार से व्यवहार करना है, किस प्रकार से पोलाइट बात करना है, वो हमारा इमोशन के द्वारा ही हमको पता चलता है और हमारी परिस्थितियों के साथ ही हमें समायोजन यानी कि उसके साथ तालमेल बिठाकर कार्य करने में हमारी ये मदद करता है। नेक्स्ट है, लेकिन अधिक या असंतुलित संवेग हमारे लिए हानिकारक है। देखा है आपने, कहते हैं कि बिना मतलब के कभी-कभी हम किसी पर गुस्सा निकाल लेते हैं या किसी और का गुस्सा कहीं और निकाल जाता है, तो क्या हो जाता है हमारा वो काम होने की जगह बिगड़ जाता है। इसलिए इसको क्या कहा जाता है, अनसंतुलित, आपका अनसंतुलित इमोशंस यानी कि संवेग जो होता है वो हमारे लिए क्या हो सकते हैं, खतरनाक भी हो सकते हैं।
नेक्स्ट है, शिक्षक द्वारा हम संतुलित संवेग बनाना सीख जाते हैं या शिक्षा द्वारा, दोनों में से कुछ भी हो सकता है। देखो शिक्षा या शिक्षक दोनों ही क्या होता है, हमारा कंट्रोल करना सिखाते हैं कि आपके इमोशंस को हम किस प्रकार के कंट्रोल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल डॉक्टर, अगर डॉक्टर अपने ही किसी पेशेंट के साथ इमोशनली जुड़ जाए तो वो उस चीज़ का इलाज नहीं कर सकता, इसलिए उनको इस चीज़ों को सिखाया जाता है। किसके द्वारा? शिक्षक के द्वारा। नेक्स्ट है संवेग, उभरते तो अचानक है लेकिन खत्म धीरे धीरे होते हैं। आपको भी पता है अगर आपका गुस्सा आ जाता है तो गुस्सा क्या होगा, आता तो जल्दी है, अचानक आ जाएगा, लेकिन वो खत्म क्या होगा, या तो पूरा दिन लग जाएगा और कई कई बार तो हफ्ते लग जाते हैं। तो क्या होगा, तो उभरते तो वो अचानक है लेकिन खत्म क्या होंगे, धीरे धीरे होंगे। ओके, तो यही तीन छोटे छोटे से टॉपिक करवाने थे आज आपको, तीनों टॉपिक खत्म हो गए हमारे। ओके, इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो दोस्तों यही छोटा सा वीडियो देना था आपको। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाकर वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।